हेलो फेंड्स में मोट वायर स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारी यूटुब चैनल में तो और में फिर से एकोने बड़ों साथ आच चुका हूँ फ्रेंड और गैजर पबचिम वाल के तरफ से फाइनली गैज दा पावर फोर जो आप लोग का इबेंट आने वाला था वो अच चुका है गैजर और उसी के बारे में यहां पे man upload complete इवेंट समझाऊंगा और यहां पे क्या कुछ करना और यहां पे आप लूग क्या कुछ फिरी में मिलेगा भी या फिन नहीं तो यह नहीं पूरा डिटेल में उसके बारे में बताने वाला हम तो आप लोग वीडि आपके सवी सवाल के जवाब मिलेंगे डाउटनेट में साथ ही डाउटनेट पर क्लास नवी से बारवी के बच्चों के लिए चल रही है तो देख सकतो गाज यहां पर आप लोगत अपर बने खर नाप धेखने को मिलेगा यहां पर आपंर आपके जडिए और आपकार आपव कर नापर मिठिक आउट्पीट अच्छे फ्ली और तीसरा फैज पासर बिच आपर आपड़ो को अपर उप्सेन दिख जाएगा तो देख सकते हैं यह लेजंडरी कोंट्रैट करके आप लोग का एक नूव लगकी स्पिन देखने को मिलेगा हाला कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों बताया था इसकी हो सकता है कि यह एक सूट करके आप लोग का जो फैरो करके इवेंट आया था उसी टाइप का होगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं है यह बिल्कुल आप लोग का अलग हट कर गाईज एक नॉर्मल सा आप लोग का ल यहां पर रो करने को मिले पर गाईज देख सकतो ऐसा कुछ नहीं है आप लोग यहां पर यूसी लगाना ही पड़ेगा बाकी यहां पर रिवार्ट की बात की जाए तो देख तो आप अच्छे से यहां पर आइटम है हेलमेट है उसके लावा है चारों का उसके अलावा यह अलग अलग टैप का आप लोग का इमोट से और गाईज यहां पर देख सकतो अगेन आप लोग को एक बैक पेक का भी स्किन देखने को मिलेगा लेकिन यहां पर सबसे बड़ी प्राप्लम में गाईज कि आप लोग को 60 यूसी यहां पर एक ड्रो के लिए इस्पेंट करना लेकिन गाईजर यहां पर देख सकते हैं कितना जादा यह आपलोग का महंगा और गैज एक्सपेंसिव यह स्पीन होने वाला है मेरे को लगता गाईजर यहां पर फैरो वाला आप लोग का पर इवेंट आया था उसकेबाद गैज यह बाकी रिवार्स की बात किजा तो द अच्छे यहां पर आपड़ों का भी इसकी नहीं कि यहां पर काफी ज्यादा आप लोगो यूसी इस पेंड करने लागे चाहिए तर्फ नहीं और यहां पर देख़तों करहारा हप्लों को मिलने का चांज स्रिफ 0.55% है और यहाँ पर लेजिंडरी का भी देख सकतो 2.65% मतलब सोच सकतो गयाज कि कितना आइटेम आपको यहाँ से कितना जल्दी निकलेगा और यहाँ पर देख सकतो और बाकी यहाँ अगर और और यहाँ इस्पीन की बात कि जाए तो ठीक ठाके पर यहां पर काफी एक्सपेंसिब सबसे बड़ी प्रॉब्लम में ही है एक पहला इस पीन वह दस यूसी में देना चाहिए था बाकि यहां पर दस इस पीन करने के बाद यहां पर फाइफ फुटी यूसी लगना चाहिए था तब यह थोड़ा ज्यादा बेटर रहता और यहा कोई भी इस फीन में स्पेंड नहीं करता हूं तो यह बहुत कुल आप लोग के लिए वेस्ट है और जो भी यहां पर फ्री में सोच रहे हैं कि इस इवेंट से कुछ मिलेगा तो बता दो कि कुछ भी नहीं मिलने वाला आप लोग यहां पर यूसी स्पेंड करना पड़ेग झाल